Hello friends, welcome to the next video of NCERT math solution series. हमने लास्ट वीडियो में क्या किया था, हमने एक थ्योरम की थी जो क्या थी, p कोई भी हमें प्राइम नंबर है, जो p, p जो है वो a square को डिवाइड कर रहा है, तो p किसको भी डिवाइड करेगा, a को भी। अब उसी बेस पे हमारा ये थ्योरम है अगली, जो हमें क्या दिखाना है, रूट टू इज इरेशनल। हमें कैसा नंबर दिखाना है कि रूट टू कैसा नंबर है, ये हमारा इरेशनल नंबर है। ये कैसे दिखाएंगे हम, एजम्पशन से करेंगे कि हम इसको क्या मान के चलेंगे, रेशनल मान के चलेंगे। लास्ट में हम दिखा देंगे कि ये हमारी एजम्पशन इनकरेक्ट है, तो ये कैसा नंबर दिखा देंगे, रूट टू को इरेशनल नंबर दिखा देंगे। ठीक है, कैसे लिखेंगे, let us assume that root two is rational. हम इसको कैसा नंबर लेके चल रहे हैं, रेशनल लेके चल रहे हैं। हमने दिखाना कैसा है, इरेशनल, इसलिए हमने क्या किया, अज्यूम लेके चला है। लास्ट में हम कॉन्ट्राडिक्शन ले आएंगे कि ये हमने जो अजम्पशन ली थी रेशनल की वो गलत है, वो कैसा नंबर निकल के आएगा, इरेशनल नंबर निकल के आएगा। अगर रेशनल नंबर है तो वो किस फॉर्म में होते हैं, rational number P upon Q की फॉर्म में। तो यहाँ हम इंटीजर्स ले लेंगे आर और एस, लिखेंगे so we can find integers r and s such that root two को हम फिर कैसे लिख सकते हैं, r upon s की फॉर्म में। रेशनल नंबर हम मान के चले हैं रूट टू को, तो किस फॉर्म में होंगे, p upon q की फॉर्म में। वहां p upon q हो, r, r upon s हो या s upon two हो, आप कोई भी इंटीजर्स ले सकते हैं ना। और जहां पे s कैसा है, नॉन जीरो। ठीक है, हमारा हमेशा नीचे वाली टर्म कैसी होती है, नॉन जीरो, क्योंकि अगर जीरो हो जाती है तो किसी के भी नीचे जीरो तो वो कैसा नंबर बन जाता है, इन्फिनिटी नंबर। ठीक है, suppose, suppose R and S have a common factor, ठीक है, common factor other than one. हम मान के चलेंगे ये जो आर और एस है, कोई भी नंबर है, जैसे मैंने यहाँ फोर ले लिया, यहाँ टू ले लिया, तो फोर और टू में कॉमन फैक्टर हमने क्या कहा कि वन के अलावा कोई ना कोई क्या होगा, कॉमन फैक्टर होगा। जैसे मैंने फोर और टू को लिया, मैं कहती हूँ कि आर की वैल्यू फोर है और एस की वैल्यू टू है, तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, जैसे फोर अपॉन टू, ऊपर को फोर को हम कैसे लिख सकते हैं, two into two upon two. तो इन दोनों में जो कॉमन फैक्टर आया वो क्या आया है, टू, वन के अलावा आया है ना। तो यहाँ यही लेके चलें कि suppose R and S have a common factor other than one, then we divide by the common factor, the common factor to get root two equals to A upon B. हमने क्या किया, जो इन दोनों में कॉमन फैक्टर था, हम ऐसे अजम्पशन लेके चल रहे हैं, जब मैंने एग्जांपल में दिखा दिया कैसे करना है, हम यहाँ अजम्पशन में लेके चल रहे हैं कि आर और एस में कोई दो कॉमन फैक्टर है, मान लीजिए इसमें से भी टू आ रहा है कॉमन, इसमें से भी टू आ रहा है, तो ये ए और बी की वैल्यू वो हो जाएँगी, ठीक है, ए और बी को हम मान लेंगे। और किसी में से भी वन के अलावा अगर कोई फैक्टर निकल रहा है तो वो कैसे होते हैं, को प्राइम, क्योंकि प्राइम नंबर्स में तो सिर्फ हमारा वन ही कॉमन फैक्टर आता है, ठीक है ना। जैसे मैंने टू और थ्री प्राइम नंबर लिए, इन दोनों में कॉमन फैक्टर क्या आएगा, जैसे टू को लिखेंगे हम कैसे लिखेंगे, टू इंटू वन, थ्री को लिखेंगे थ्री इंटू वन, तो इन दोनों में कॉमन फैक्टर हमारा क्या आ रहा है, वन, तो ये नंबर तो बन जाएँगे हमारे प्राइम। और अगर को प्राइम कह रहे हैं तो क्या आएगा, इन दोनों में कोई ना कोई अलग एक के अलावा भी कोई कॉमन फैक्टर होगा। जैसे मैंने ले लिया फोर को टू इंटू टू, सिक्स को ले लिया मैंने थ्री इंटू टू, तो इन दोनों में कॉमन फैक्टर क्या आ रहा है, टू, तो ये कैसे नंबर होंगे हमारे, को प्राइम नंबर। तो यहाँ भी ए और बी को हम क्या मानेंगे, co prime numbers, where A and B are co prime number, ठीक है। सो, अब ये दो, ये जो टर्म है इस बी को हम उधर ले जाएँगे, डिवाइड में है दोनों, तो डिवाइड से उधर जाके हमारा क्या हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन। तो यहाँ से हम कैसे लिख देंगे, so b into root two equals to A, ठीक है। अब दोनों तरफ क्या कर देंगे हम, स्क्वेयरिंग कर देंगे, स्क्वेयरिंग ऑन बोथ साइड्स, ठीक है। बोथ साइड स्क्वेयरिंग करेंगे तो क्या आ जाएगा, A square equals to B square, और टू रूट टू का स्क्वायर हटेगा, रूट टू इंटू स्क्वायर करेंगे तो क्या वैल्यू आ जाएगी, टू बी स्क्वायर। किसी भी स्क्वायर रूट का स्क्वायर करेंगे तो वहाँ से स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा, सिंपल टर्म हमारी बच जाएगी। यहाँ से तो ए स्क्वायर की वैल्यू हमारी क्या ही है, टू बी स्क्वायर। अब जैसे पिछली थ्योरम में हम क्या लिखा था, ए स्क्वायर को हमने प्राइम की प्रोडक्ट्स में लिखा था, ठीक है। तो टू यहाँ हमारा प्राइम नंबर है, तो वहाँ से हमने क्या कहा था कि अगर कोई ना कोई हमारा पी मिलेगा जो ए स्क्वायर को डिवाइड करेगा, ये हमारे पास गिवन था, तो यहाँ भी वही चीज है, टू हमारा प्राइम नंबर है, तो टू यहाँ किसको डिवाइड करेगा, ए स्क्वायर को डिवाइड करेगा। Therefore two divides A square, ठीक है। उसी थ्योरम से अगर वो क्या था कि प्राइम हमारा जो पी हमने लिया था वो ए स्क्वायर को डिवाइड करता है, तो प्राइम जो नंबर है वहाँ से हमने क्या प्रूफ किया था कि वो ए को भी डिवाइड करेगा। यहाँ पे उसी थ्योरम का हम यूज करेंगे, कैसे लिखेंगे, नाउ बाय थ्योरम, थ्योरम थी 1.3, it follows that जो टू है वो किसको डिवाइड करेगा, टू डिवाइड्स ए, ठीक है ना। हमने उस थ्योरम का यूज किया, वहाँ पे क्या था कि ये चीज थी कि जो ए स्क्वायर है वो किसको कैसे लिखा था हमने, पी वन पी टू का square up to so on P N का स्क्वायर। ये क्या थी, प्राइम की प्रोडक्ट थी। That means इसमें इस, ऐसा कोई पी नंबर मिलेगा, पी इन्हीं में से किसी को हम ले सकते हैं। जैसे पी मैंने ले लिया, पी वन को ले लिया, तो यहाँ क्या हो जाएगा, जो पी है वो किसको डिवाइड करता था, ए स्क्वायर को। अगर वो ए स्क्वायर को डिवाइड करेगा तो यहाँ से पी ए को भी डिवाइड करेगा। अब यहाँ इसमें क्या था, ए स्क्वायर को मैंने क्या लिखा, टू बी स्क्वायर। यहाँ पे टू कैसा नंबर है, प्राइम नंबर है, तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि टू डिवाइड करेगा ए स्क्वायर को, तो टू किसको भी डिवाइड करेगा, ए को भी। वही थ्योरम का यूज मैंने यहाँ किया है कि टू डिवाइड ए स्क्वायर को कर रहा है तो टू किसको भी डिवाइड करेगा, ए स्क्वायर को भी। और अगर टू ए स्क्वायर को या ए को डिवाइड कर रहा है तो ए को हम कैसे लिख सकते हैं, टू की प्राइम फैक्टर में। सो हम यही यहाँ हम ऐसे ही लिखेंगे, so we can write A equals to two C. Two हमारा कोई भी प्राइम नंबर था, सी हमने कोई भी फैक्टर ले लिया, प्राइम फैक्टर ही, जिसको हमने ए में लिखा है, ठीक है। For some integer, for some integer C, ठीक है। अब ए की जो ये टू सी वैल्यू है वो हम इसमें रख देंगे, ठीक है। इसका नाम दे देंगे हम इक्वेशन वन। यहाँ कह देंगे कि A equal put A equals to two C in equation one, we get A की वैल्यू हमने क्या रखेंगे, टू सी यहाँ, तो that means to सी का whole square equals to two into B square, ठीक है। टू सी का square that means four C square equals to two B square. तो यहाँ से क्या आ जाएगा, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, ये कर देंगे टू इंटू टू, तो बी स्क्वायर की वैल्यू यहाँ से क्या आ गई, टू सी स्क्वायर। अब जैसे यहाँ भी ये आ गया B square equals to two C square. पीछे जैसे हमने कहा था कि अगर टू ए स्क्वायर को डिवाइड करता है तो यहाँ से भी क्या हो जाएगा, टू बी स्क्वायर के भी डिवाइड करेगा। That means, this means that two divides B square, और टू अगर बी स्क्वायर को डिवाइड करता है तो सो टू डिवाइड्स बी। सारा पीछे वाली टर्म ही हमने यूज किया है, ठीक है। अगेन अगर हम, जैसे मैंने प्राइम को पहले ही कहा था कि पिछली थ्योरम में प्राइम की फैक्टराइजेशन थी, प्राइम की प्रोडक्ट्स में हमने लिखा था, तो यहाँ टू कैसा है, प्राइम नंबर है, that means P की जगह हमारी यहाँ वैल्यू क्या है, टू है, तो क्या हो जाएगा देयरफॉर, तो यहाँ से देखो टू डिवाइड करता है बी को भी और टू डिवाइड करता है ए को भी, तो दोनों में कुछ ना कुछ कॉमन फैक्टर होगा ना, तो वो क्या कॉमन फैक्टर होगा, ए और बी में टू है। Therefore A and B have at least two as a common factor, as a common factor. अब मैं कहती हूँ, जैसे मैं एग्जांपल से आपको बताती हूँ कि अगर टू डिवाइड करता है फोर को और टू डिवाइड करता है सिक्स को, तो टू जो है फोर और सिक्स का हमारा क्या होगा, कॉमन फैक्टर। कैसे, फोर को हम लिखेंगे टू इंटू टू, सिक्स को हम कैसे लिखेंगे थ्री इंटू टू, तो इन दोनों में कॉमन फैक्टर हमारा क्या आ रहा है टू। तो यहाँ भी यही किया है मैंने कि अगर टू ए को भी डिवाइड करता है और टू बी को भी डिवाइड करता है, तो ए और बी का कॉमन फैक्टर यहाँ क्या होगा, टू होगा। और टू कैसा फैक्टर हो गया, वन से अलग हो गया ना, तो यहाँ से क्या आ जाएगी, कॉन्ट्राडिक्शन आ गई, क्योंकि रूट टू हमारा कैसा नंबर है, इरेशनल नंबर है। तो यहाँ से हम कैसे लिख सकते हैं, but this contradicts, contradicts the fact that A and B have no common factors other than one. क्यों नहीं होगा, क्योंकि यहाँ हम, हमने ए को भी प्राइम फैक्टर में लिखा है और बी को प्राइम फैक्टर में लिखा है, दोनों कैसे नंबर है, प्राइम फैक्टर हैं, तो प्राइम नंबर होने के बाद उनमें कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं आएगा। तो यहाँ से हमने क्या दिखा दी कि ये हमारी जो हम एजम्पशन लेके चले थे वो क्या हो गई, कॉन्ट्राडिक्शन आ गई। That means our assumption is incorrect, so root two is irrational. Okay, ठीक है, मैं एक बार दोबारा रिवाइज करा देती हूँ। हमने क्या दिखाना था कि रूट टू कैसा नंबर है, इरेशनल नंबर है। हम मान के चलेंगे कि रेशनल नंबर है। अगर रेशनल नंबर है तो वो पी अपॉन क्यू की फॉर्म में होंगे। पी अपॉन क्यू की फॉर्म की जगह हमने क्या ले लिया, आर अपॉन एस। ठीक है, हमने मान लिया आर अपॉन एस में कोई ना कोई कॉमन फैक्टर मिलेगा वन के अलावा। ठीक है, हम प्राइम के अलावा कोई नंबर लेंगे, then we divide the common factor by to get, तो रूट टू को हमने उसी कॉमन फैक्टर से क्या कर दिया, डिवाइड में लिख दिया। ठीक है, ए और बी कैसा नंबर हो गया हमारा, को प्राइम, मतलब वन के अलावा अगर कोई फैक्टर मिलते हैं तो वो कैसे नंबर होते हैं, को प्राइम नंबर। यहाँ से हमने क्रॉस मल्टीप्लाई करा दिया, फिर स्केयरिंग किया, यहाँ से क्या आ गया, A square equals to two B square, that means two हमारा कोई ना कोई प्राइम नंबर है, सबसे छोटा प्राइम नंबर टू ही होता है। तो हमने जो थ्योरम पिछली वीडियो में की थी वहां से क्या मिला हमने कि जो टू है वो ए स्क्वायर को भी डिवाइड करता है और टू अगर ए स्क्वायर को डिवाइड करेगा तो वो ए को भी डिवाइड करेगा। ठीक है, अब दोबारा से अगर वो ए को डिवाइड करता है तो ए को हम प्राइम फैक्टर की प्रोडक्ट में लिख सकते हैं। लिखा हमने यहाँ A equals to two C लिखा।
उसके बाद ए की वैल्यू जो है हमने इस इक्वेशन में रख दी, यहाँ से क्या आया b square equals to two c square. वही चीज आ गई, अगर टू बी स्क्वायर को डिवाइड करेगा तो टू बी को भी डिवाइड करेगा। अब ए और बी हमने क्या लिए थे, प्राइम फैक्टराइजेशन के लिखे थे ना हमने नंबर, तो ए और बी हमारे प्राइम नंबर ही हुए। तो इनका अब यहाँ इन दोनों से तो हमारा क्या है कि इन दोनों में एक कॉमन फैक्टर है, वो क्या है, टू है। बट ऐसा हो नहीं सकता, अगर प्राइम नंबर है तो हमारे इसमें कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं मिलेगा, सिर्फ वन ही मिलेगा। तो ये क्या होगी, हमारी कॉन्ट्राडिक्शन होगी। तो क्या प्रूफ हो गया हमारा, so root two is irrational number. आज के लिए ही इतना ही, क्योंकि बड़ी थ्योरम्स हैं, आपको सॉल्व करने में भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो आज के लिए इतना ही, बाकी का काम हम कल करेंगे। और एट the end अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिए। और कोई भी प्रॉब्लम है किसी भी क्वेश्चन में तो आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you.